वल्कम तु में चानल, आज मैं आपको बताऊंगी चेरे को पिम्पल को हटाके चेरे को ग्लोइंग और स्पोर्टलेस बनाने का तरीका दिखाने वाली हूं एक लीन बॉल में एक छेमच बेशन का आटा लीजिए एक छेमच चेंदन पॉर्डर लेके दो चीज़ को अची तरह मिला लीजिए ये अपना स्किन कामपलेक्शन को इंप्रू करता है और स्किन पे फ्राइन लाइन्स को विंकल्स को दूर करके स्किन को गोरा और स्पोर्टलेस बना देता है इस तरह इस दो चीज़ को अच्छी तरह मिक्स करें, इसके बाद इसमें हमें एड करना है हल्दी, हल्दी एड करके फाइन पेज जैसा मिक्स कीजिए, क्योंकि ये पैक हर स्किन टैप के लिए सूटेबुल है, मेल फीमेल बच्छे कोई भी इस्तमाल कर सकती है, इससे कोई भ इसके बाद इसमें हमें एड करना है हनी, इसके बाद इसमें हमें वाटर एड करके फाइन पेज जैसे मिक्स करना चाहिए, क्योंकि ये पैक का कास बात यह है, हर स्किन टैप के लिए सूटेबुल है, इससे कोई भी लगा सकते हैं, कुछ भी साइड एफेक्ट नहीं, आप इसको हाड रोज भी इस्तामाल कर सकती हो, अगर आपके पास उतना टाइम नहीं है, तो आपको जब भी फ्री टाइम मिलें, इस पैक को बना ली चिए, और यूज करें, क्योंकि इससे कोई भी साइड पे नहीं, 100% सेफ और एफेक्टिव है, आपना स्किन को लाइटन करने इस पैक को अपले करना है, चेहरे को अच्छी तरह दो लीचिए, इसके बाद अपना अंडरे एरिया आंकों के नीचे चोड़के, पूरा फेस को अपले करें, इससे स्किन टाइटन होगा, ब्राइटन होगा, और डॉक स्पोर्स भी दूर हो जाएंगे, अपले करने के बा अच्छा रिजल दिखेंगे, बीस मिनिट तक चोड़के, आपको चेहरे को नार्बल पॉल से वाश करें, ऐसा आप करके देखिए, आपका स्किन क्लीन होगा, और एक ही वाश में ही, एक ही यूस में ही आपको रिजल्ट आजाएंगे, अगर आपका चेहरा ज्यादा ही करा तो आप इसको एक ट्रीटमेंट की जैसा 15 दिन आप इसमाल करें, क्योंकि रेगुलर इसमाल से आपका डिफरेंस देख सकते हो चेहरे के उपर, और आपका चेहरा साफ, क्लेर होगा, स्पोर्टलेस बन जाएगा